Hello what's up guys my name is Vinod Baluthaappa and today in this video we will see mean, median, mode and range in statistics So let's begin जहां guys, आज हम देखेंगे हम किस तरह के से mean, median, mode and range निकाल सकते हैं तो आप देख सकते हैं मेरे पास यह list of values हैं जहां पर है 13, 18, 13, 14, 13, 16, 14, 21 and 13 तो सबसे पहले हम mean निकालते हैं एकदम हीजे, mean को हम average भी बोल सकते हैं तो mean का formula क्या है, submission of x upon n और यह x क्या है, यह सारे values है तो simple है, देखेंगे हमें क्या करना है, इन सारे number को plus करना है तो आप देख सकते हैं, 13, 14, 13, 16, 14, 21, 13, divided by n क्या है इसे total number देखेंगे, कितने, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 total number कितने हमारे पास, 9, तो इन सब को अगर हम add करेंगे, इनका sum निकालेंगे तो वो आएगा 135, divided by 9, जो कि हमारा आता है 15 जहां guys, देखेंगे, इतना easy था mean निकालना, तो 15 जो है, यह हमारा mean है ठीक है, now we will see median कैसे निकालते हैं, median कैसे निकाल सकते हैं median निकालने की भी दो तरिके, एक होता है for odd, और एक होता even तो अभी फिलाल हमारे पास यहां देखें, कितने number है, total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 क्या है guys, 9 है, ठीक है, हमारा n क्या है, 9, जो कि एक odd है तो हम इस वीडियो में देखेंगे, कि for odd number हम किस तरिके से median निकाल सकते हैं, मैं इसके उपर एक और वीडियो बनाऊँगा, जहां पर order event दोन होंगे, लेकिन अभी फिलाल odd है, ठीक, तो odd के लिग क्या करना है, n plus 1 divided by 2, तो इस position पर जो भी number आपका आएगा न, वो आपका median लेकिन उस से पहले हमें क्या करना पड़ेगा, जो list of values दे रखी है, इसको हमें क्या करनी पड़ेगी, guys, इसको हमें increasing order में लिखना पड़ेगा, तो मैं sort में लिख रहा, आप इसको increase लिखा मेंने, ठीक, तो increasing order देखें क्या होगा इसका, guys, हमारा, वोगा 13, 13, 13, 14, चार बा 9, 21, तो total कितने होगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, तो ठीक है, यह total हमारे 9 हो चुके, अब देखे, n क्या है, हमारा 9, total कितने 9 है, तो 9 plus 1 divided by 2, ठीक है, तो कितने होता है, 10 divided by 2, कितना होगा, guys, यह 5th, तो 5th position पे जो number हमारा आ रहा है, वो हमारा median कहलाएगा, तो count कीजिए, 1, 2, 3 4, 5, आप देख सकते, 5th position पे हमारा क्या आ रहा है, 14 आ रहा है, तो 14 जो है, वो हमारा क्या है, guys, वो हमारा median कहलाएगा, ठीक है, तो यह formula होता है, simply ऐसा, बहुत हो ऐसा भी बोलते कि आप देख सकते, यहा पे 4 गया पे, यहा पे 4 गया पे, बीच में जो आया हो गया, तो य देखे, मौड निकालने का सबसे easy तरीका क्या है, guys, मौड हम easily निकालना है, और मौड क्या बोलता है, जो number सबसे ज़्यादा time repeat हो रहा है, वो हमारा मौड क्या लाता है, अब इस example आप इस पे ही देख सकते हो, 13 जो है, 4 बार repeat हो रहा है, 14 दो बार हो रहा है, बाकि कोई कु तो देखे, guys, range क्या बोलता है, range भी मैं यही पर निकाल देता हूँ, तो range क्या बोलता है, range बोलता है, जो maximum number है, minus lowest number, तो maximum number क्या, guys, we have 21, 21 minus 13, तो 21 minus 13 कितना होता, guys, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21, 21, तो total आरहा है, 8, ठीक है, तो range हमारा कितना हो गया, guys, 8, तो देखे, range maximum minus minimum होता ह तो, I hope, guys, आपको वीडियो पसंद आओगा, और देखे, इतना easy था है, निकाल ला, अगर, guys, आपको वीडियो पसंद आप, please, इसको like कीजे, share कीजे, और अपने सारे friend को इसको जरूर share कीजे, मेरे channel Thapa Technical को subscribe कीजेगा, तो thank you so much, guys, take care